Hello everyone, current affairs through M C Q की सीरीज में सेवनटीन्थ और एटीन्थ फरवरी के current affairs हम कवर करने वाले हैं। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, all India rank five seventy seven. और ये जो एमसीक्यूज हैं आपको ऑफकोर्स यूपीएससी में तो हेल्प करेंगे ही, इसके अलावा जहां पर भी current affairs, जिस भी एग्जाम में current affairs पूछे जाते हैं वहां पर भी ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको हेल्प करने वाले हैं। अगर आप चाहें तो इन current affairs को नेटमॉक की एप्लीकेशन को डाउनलोड करके वहां पर भी मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं। एग्जाम से पहले प्रैक्टिस करना काफ़ी ज़रूरी होता है, तो वहाँ पर आपको टाइम जो होता है वो कम होता है आपके पास, इसी वजह से आप इन क्वेश्चंस को मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन एमसीक्यूज़ के अंदर हम the Hindu, Indian express और पीआईबी को कवर करेंगे। जो मार्किंग स्कीम रहेगी वो कुछ इस तरीके से रहेगी, तो आपको पेन और पेपर को साथ में लेके ज़रूर बैठना है ताकि आप अपने मार्क्स को कैलकुलेट कर पाएँ, अदरवाइज आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं वो आपको पता नहीं चल पाएगा। तो eight to ten M C Qs अगर आप करेक्ट कर पाते हैं then that will be an excellent performance. Six to seven M C Qs correct कर पाते हैं then that will be a good performance. ये आपका सेफ जोन होता है because यहाँ पे आपका प्रीलिम्स हो जाता है, because यहाँ पे सिक्सटी परसेंट या इससे आप ज़्यादा मार्क्स गेन कर रहे हैं। नीचे के जो दो ब्रैकेट्स हैं ये आपका डेंजर जोन होता है because यहाँ पे you are not so sure कि आपका प्रीलिम्स होगा या नहीं होगा, तो इसी वजह से कोशिश करिए अपर टू ब्रैकेट्स में आने की और नीचे के ब्रैकेट्स में भी आते हैं then also you can gradually improve your marks by practicing multiple times और अपने नोट्स को रिवाइज करके। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। First question is where will the global investor summit is scheduled to be organise. तो अभी ये जो समिट अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी में होने वाली है, इसमें काफ़ी सारे रोड शोज भी ऑर्गेनाइज किए जाएंगे और इंडिया को एज अ इन्वेस्टिंग डेस्टिनेशन जो है वो बनाने की यहाँ पे कोशिश करी जा रही है। फर्स्ट टाइम ये एक ऐसी जगह पे होगी जो चारों ऑप्शन में से एक जगह दी गई है। आपको ये बताना है, आपने न्यूज़ में डेफिनेटली पढ़ा होगा ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के बारे में। कई बार इस तरीके से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि ये पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस कहाँ पे होने वाली है या कहाँ पे हुई, तो ये क्वेश्चंस कवर करना पीएससी और दूसरे एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन यूपीएससी में भी कई बार एक या दो क्वेश्चन इस तरीके से पूछ लिए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए because एक या दो मार्क्स वो गेन करना काफ़ी आसान होता है इस तरीके के क्वेश्चन में। अदरवाइज तो यूपीएससी में स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं जिसमें दो तीन चार स्टेटमेंट दी होती है और उस तरीके के क्वेश्चन जो होते हैं टाइम भी ज़्यादा लेते हैं और उनको सोल्व करना भी मुश्किल होता है। और जो क्वेश्चंस पांच या सात क्वेश्चन पूरे एग्जाम के अंदर इस तरीके से स्ट्रेट अवे दिए होते हैं, तो वो क्वेश्चंस अगर आप करके जाते हैं तो आपके वहाँ पे करेक्ट होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं और उस क्वेश्चन को सोल्व करने में टाइम भी काफ़ी कम लगता है। तो यहाँ पे ग्लोबल इन्वेस्टर समिट कहाँ होने वाली है, मैंने आपको बताया कि अप्रैल में होने वाली है, लेकिन कहाँ होने वाली है वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, I hope आपने सोच लिया होगा इसके आंसर के बारे में और करेक्ट ही सोचा होगा। तो जो इसका आंसर है वो है बी, जम्मू कश्मीर में ये जो समिट है ये होने वाली है। फर्स्ट टाइम ये जो है जम्मू कश्मीर में होगी। इसके अलावा जो रोड शोज की बात करें तो वो काफ़ी जगह निकाले जाएंगे, चाहे वो कोलकाता हो, चेन्नई हो, मुंबई हो, हैदराबाद, बेंगलुरु, अहमदाबाद, यहाँ पे सारी जगह पे रोड शोज करे जाएंगे। मेन पर्पस नाम से ही पता चल रहा है, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, इन्वेस्टमेंट्स को किसी ना किसी तरीके से अट्रैक्ट करना है इंडिया के अंदर, इंडिया को एक प्राइम डेस्टिनेशन बनाना है इन्वेस्टमेंट के लिए, ताकि बाहर के लोग जो आए वो इन्वेस्ट करें इंडिया के अंदर, एफ डी आई यहाँ का इंक्रीज हो, राइट। तो ये जो समिट हो रही है जम्मू कश्मीर में हो रही है। आंसर is B. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is Which of the following statement is or are correct. अभी रिसेंटली क्या हुआ है, हमने कुछ चेंजेस करे अपने calendar year, fiscal year, financial year के अंदर। मैं आपको बता दूं बेसिकली हुआ क्या है, आर बी आई ने रिसेंटली अपने फिस्कल और फाइनेंशियल ईयर को अलाइन किया, राइट। और ये फिस्कल और फाइनेंशियल ईयर को अलाइन करने के बाद काफी ज्यादा कंफ्यूजन जो है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पे तीन पेयर दिए गए हैं, आपको बताना है कि अभी तक हम क्या प्रैक्टिस फॉलो करते थे। कैलेंडर ईयर क्या हम जनवरी से दिसंबर का मानते थे, हो सकता है। अभी तक हम fiscal year July to June का मानते थे, ये भी हो सकता है। अभी तक फाइनेंशियल ईयर हम अप्रैल टू मार्च का मानते थे, ये भी हो सकता है। वीडियो को आपको पॉज करना है, सोचना है इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। तो बैकग्राउंड मैंने आपको बता दिया कि अभी जो फिस्कल और फाइनेंशियल ईयर है इसको सिंक करने की बात हो रही है, बट यहाँ पे वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर हम डिस्कस करते हैं। चलिए तो देखिए, पहला जो ऑप्शन है वो तो बिल्कुल ही ईजी है, calendar year January to December होता है। जो फिस्कल ईयर होता है ना, फिस्कल ईयर फॉलो करती है गवर्नमेंट। गवर्नमेंट जब भी बात करती है वो फिस्कल ईयर की टर्म्स में करती है, और वो जो वेरी करता है, वो जो रन करता है वो अप्रैल टू मार्च रन करता है, ठीक है। और जब भी फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं, जिसको अकाउंटिंग ईयर भी कहते हैं, ये फॉलो किया जाता है आर बी आई के द्वारा और ये रन करता है जुलाई टू जून, राइट। और इसी वजह से कंफ्यूजन होती है, because R B I क्या करता है, देखिए आर बी आई फॉलो करता है फाइनेंशियल ईयर और ये चलता है आपका जुलाई टू जून, और यहां पे हमारी जो गवर्नमेंट है वो वो प्रैक्टिस करती है फिस्कल ईयर को, और ये रन करता है कहां से, ये रन करता है अप्रैल टू मार्च। अभी आर बी आई गवर्नर ने कहा है कि दो हज़ार बीस इक्कीस से, मतलब इसी साल से ही हम क्या है, जो आपका फाइनेंशियल ईयर है जिसको अकाउंटिंग ईयर भी कहते हैं, उसको सिंक कर देंगे किसके साथ, गवर्नमेंट के फिस्कल ईयर के साथ, ताकि ये कंफ्यूजन ही हट जाए यहाँ से। तो हमारा यहाँ पे जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, क्योंकि फिस्कल ईयर और फाइनेंशियल ईयर की जो मैंने आंसर्स थे यहाँ पे पेयर, वो स्वैप कर दिए थे, वो एक दूसरे से चेंज कर दिए थे। तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा सी। बट आपको बिल्कुल ध्यान से पड़ेगा इसको, आपको पता होना चाहिए कि फिस्कल ईयर कब से कब तक वेरी करता है, अप्रैल से मार्च तक, और इसे गवर्नमेंट फॉलो करती है। फाइनेंशियल ईयर जिसको अकाउंटिंग ईयर भी कहते हैं, ये चलता है जुलाई से जून तक, जिसको आर बी आई फॉलो करता है। और अभी आर बी आई ने ये कहा है कि दो हज़ार बीस इक्कीस से हम जो है अपने फाइनेंशियल ईयर को फिस्कल ईयर के साथ सिंक कर लेंगे, मतलब अब से जो फाइनेंशियल ईयर होगा और फिस्कल ईयर होगा वो अप्रैल से मार्च तक ही चलेगा। अब एक चीज मैं आपसे और पूछना चाहता हूं, कमेंट सेक्शन के अंदर मेरे को बताइएगा, there was a committee जिसने ये सेम चीज जो थी रेकमेंड करी थी कि इस तरीके से फाइनेंशियल ईयर और फिस्कल ईयर को सिंक्रोनाइजेशन में लाना चाहिए। उस कमेटी का नाम बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर, काफी आसान है, पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर कि किस कमेटी ने ये रिकमेंडेशन दी थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following statement is or are correct about CAT? Central Administrative Tribunal जो थी वो न्यूज में थी because recently Union Minister of Law and Justice ने इसकी एक को कॉन्फ्रेंस को प्रिसाइड किया था न्यू दिल्ली के अंदर, राइट। तो इसी वजह से कैट न्यूज में थी और इसके बारे में हमें पता होना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट बॉडी है।
डिस्प्यूट्स जहां बात करते हैं हम सेंट्रल सर्विसेज में जो लोग होते हैं उनके रिड्रेसल के लिए। तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, Central Administrative Tribunal is established under article three twenty three A. Constitution के तीन सौ तेईस ए आर्टिकल के अंदर में सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बनाई जाती है, हो सकता है। There are seventeen benches and twenty one circuit benches all over India. तो सत्रह बेंचेस हैं और इक्कीस सर्किट बेंचेस हैं पूरे इंडिया के अंदर, हो सकता है। Then the body is purely a judicial member body. तो बॉडी के अंदर सारे जो लोग हैं, सारे जो मेंबर्स हैं वो जुडिशियल मेंबर्स हैं, ये भी हो सकता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, कैट काफी न्यूज में थी, रीजन बीइंग अभी सिर्फ ना ही सेंट्रल सर्विसेज के जो लोग होते हैं उनके डिस्प्यूट से रिड्रेस करेगी, हालांकि जे एंड के जो आपकी यूनियन टेरिटरी है, नॉन सेंट्रल सर्विसेज के जो लोग हैं उनके भी डिस्प्यूट जो हैं वो कैट के अंदर डील करे जाएंगे, इसी वजह से ये न्यूज में थी। बात करी जाए आर्टिकल तीन सौ तेईस ए की, तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट होती है क्योंकि कैट जो है वो तीन सौ तेईस ए के अंडर में ही आती है। और नंबर ऑफ बेंचेस और सर्किट बेंचेस की बात करी जाए तो वो भी नंबर सही दिया है, सत्रह और इक्कीस। लेकिन बात करी जाए कि क्या सिर्फ इसमें जुडिशियल मेंबर्स होते हैं, सो that is wrong. इसके अंदर जुडिशियल मेंबर्स होते हैं और साथ में ही एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर्स होते हैं, और ये अपने अपने एरियाज के स्पेशलिस्ट होते हैं। तो it's a specialised body जिसके अंदर जुडिशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर्स होते हैं। तो यहाँ पे तीसरी स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाती है, इसी वजह से जो आंसर होगा that will be D. First और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट टाइम इसको उन्नीस सौ पिचासी में स्टैब्लिश किया गया था। इसमें चेयरमैन होते हैं जिनका जो रैंक होता है वो हाईकोर्ट जज जैसा ही होता है और उसी की टर्म्स एंड कंडीशन जो होती है वो अप्लाई होते हैं because he is a retired high court जज, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Which of the following cities are connected with the first intercity electric bus service? अभी हमने दो सिटी को कनेक्ट किया है। अगेन फैक्चुअल क्वेश्चन है, लेकिन इस तरीके की चीजें पूछी जाती है because हम अभी ई ट्रांसपोर्ट की तरफ काफी फोकस कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट की तरफ, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसपोर्टेशन की तरफ काफी मूव कर रहे हैं। और पर्टिकुलरली जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है इसका पूरा का पूरा पर्पस जो है, पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव ही इसी तरीके से है कि किसी तरीके से ऑयल के कंजम्पशन को, ऑयल के इंपोर्ट को कम किया जा सके और हमारा जो ई मूवमेंट है that is electric movement, उसकी तरफ जाया जाए। तो आपने जो अभी दो सिटीज को कनेक्ट किया है एक इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सर्विस से, और वैसे भी ये पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सर्विस है, और जो भी पहली चीज होती है कहीं पे भी वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कौन सी दो चीज, दो यहाँ पे सिटीज को कनेक्ट किया गया है? क्या मुंबई और पुणे को कनेक्ट किया गया है? मुंबई अहमदाबाद, दिल्ली जयपुर, मुंबई टू गोवा। तो कौन सी दो सिटीज को कनेक्ट किया गया है? वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हमारे नितिन गडकरी जी ने ये फ्लैग ऑफ किया है और यहाँ पे कनेक्ट किया गया है मुंबई एंड पुणे को, राइट। और मैं आपको बता दूं इस बस सर्विस के बारे में, तो सिंगल चार्ज के अंदर तीन सौ किलोमीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर किया जा सकता है इस इलेक्ट्रिक बस से। तीन सौ किलोमीटर की दूरी तय करी जा सकती है एक ही बार चार्ज करने पर, तो बार बार चार्ज करने की जरूरत नहीं है आपको। तैंतालीस पैसेंजर इस बस के अंदर बैठ सकते हैं। hundred percent electric bus service provide करने का भी यहाँ पे बात करी गई थी दो हज़ार बाईस तक, तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक कोशिश करी जाएगी कि जो पूरा मूवमेंट है वो बसेस का वो इलेक्ट्रिक करा जाए, राइट। तो यहाँ पे हमारा आंसर ए है, इसको ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
Which of the following state has recently registered highest percentage in newborn death? तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी और यहाँ पे इस स्टेट का जो परसेंटेज रहा है ना वो average percentage, national average percentage से काफ़ी ज़्यादा रहा है, इसी वजह से ये न्यूज़ थी और ये पर्टिकुलर स्टेट जो था न्यूज़ में था। पूछा गया which of the following state has recently registered highest percentage in newborn deaths. तो न्यू बॉर्न डेथ्स के अंदर हाईएस्ट परसेंटेज किस स्टेट का रहा है न्यू बॉर्न डेथ्स के अंदर, जिसे नियोनेटल डेथ भी कहते हैं, इसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये होता है जो फर्स्ट अट्ठाईस डेज में, मतलब पहले एक महीने में लगभग जो डेथ्स होती हैं उसको हम नियोनेटल या फिर न्यू बॉर्न डेथ कहते हैं, राइट। तो ये हमारी हो गई नियोनेटल। कौन सा स्टेट है, वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, काफी न्यूज में था ये। फिर हम इसकी परसेंटेज को डिस्कस करेंगे, नेशनल एवरेज के साथ इसको डिस्कस करेंगे और कंपेयर करेंगे। चलिए, तो मध्य प्रदेश ने जो है यहाँ पे ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट इसका नियोनेटल डेथ का परसेंटेज रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है नेशनल एवरेज से, जो कि सात परसेंट है। सात परसेंट से काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं। हमारा जो आंसर हो जाएगा वो तो हो जाएगा बी। मैंने आपको बता दिया नियोनेटल डेथ वो होती है जो कि फर्स्ट ट्वेंटी एट डेज में होती है, और हमारे यहाँ पे अगर नंबर देखा जाए, क्योंकि हम पर थाउजेंड नंबर कैलकुलेट करते हैं, तो इंडिया में जो नंबर है अभी नियोनेटल का वो twenty four by one thousand, और I M R जो होता है हमारा infant mortality rate, infant mortality rate जैसे नियोनेटल पहले एक महीने में, पहले अट्ठाईस दिन में देखा जाता है, उसी तरीके से I M R पहले एक साल के अंदर देखा जाता है, पहले एक साल में कितनी डेथ्स हुई। तो यहाँ पे जो ये नंबर है ये है thirty two by one thousand. इसी तरीके से अंडर फाइव मोर्टेलिटी भी होती है, वहां हमारा नंबर है thirty nine by one thousand, right. आपको याद क्या रखना है, आपको रखना है कि नियोनेटल के अंदर हम twenty one twenty eight days consider करते हैं, I M R के अंदर फर्स्ट ईयर में कितनी डेथ हुई है इसको कंसीडर करते हैं, ठीक है। जो एम पी है मध्य प्रदेश, इसका जो नंबर है, परसेंटेज है, that is eleven point five percentage as per National Health Mission data. तो नेशनल हेल्थ मिशन डेटा के हिसाब से नंबर ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट है, जो कि नेशनल एवरेज से काफ़ी ज़्यादा है। मैं आपको बता दूं न्यूबॉर्न डेथ, जो नियोनेटल डेथ होती है वो किस वजह से होती है, ये डायरिया की वजह से हो सकती है, नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस की वजह से हो सकती है, निमोनिया की वजह से हो सकती है और बर्थ ट्रॉमा की वजह से हो सकती है। तो ये जो चीज़ें हैं, ये जो फैक्ट्स हैं आपको याद रखने पड़ेंगे, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ओके, अगर किसी भी तरीके से आपको फायदा मिल रहा है इन वीडियो से तो इसको दूसरे ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो इन वीडियोस का फ़ायदा उठा सकें और अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से कर सकें। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं, which is again concerning CAT, Central Administrative Tribunal. मैंने आपको पीछे भी बताया था कि अभी जे एंड के के अंदर जो भी सर्विसेज होंगी, नॉन सेंट्रल सर्विसेज भी, उनके जो डिस्प्यूट्स होते हैं सी ए टी के अंदर डालने वाले हैं। ऐसा जो रिसेंट कॉन्फ्रेंस न्यू दिल्ली में हुई थी वहां पे डिस्कस किया गया था। तो कैट के बारे में तीन स्टेटमेंट मैं आपको और पूछता हूं और यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा कथन सही है। पहला, an appeal against Central Administrative Tribunal can be filed in respective high court. तो अगर कैट के डिसीजन से मान लीजिए आपका एक केस जो है वो कैट में जाता है और आप उससे खुश नहीं है, तो उसके अगेंस्ट में आप अपील कहाँ कर सकते हैं, हाई कोर्ट में कर सकते हैं, हो सकता है। Chairman condition of services is on the similar lines as that of जज ऑफ हाई कोर्ट। तो जो इसका चेयरमैन होता है, कैट के जो चेयरमैन होते हैं, उनकी जो कंडीशन ऑफ सर्विसेज होती हैं वो जस्ट लाइक जो हाई कोर्ट के जज होते हैं उनकी तरीके से होती है, हो सकता है। The tribunal follows the principle of natural justice. तो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल का फॉलो किया जाता है, ये भी हो सकता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था, लेकिन पहली स्टेटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, मैं चाहता था कि इसके बारे में आपको पता चले, इसलिए क्वेश्चन बनाया गया था। ये सेकंड जो स्टेटमेंट है ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि जो हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज होते हैं वही यहाँ पे बैठते हैं और उनका जो रैंक जो होता है, कंडीशन ऑफ सर्विसेज जो होती है वो सिमिलर होती है हाई कोर्ट जजेस जैसा। तो सेकंड स्टेटमेंट तो करेक्ट हो जाती है। Third statement common sensical statement है, that is principle of natural justice तो फॉलो करेंगे ही। अब बात आती है पहली स्टेटमेंट की। अगर कैट के अंदर कोई डिसीजन दिया गया एंड रिड्रेसल देने की कोशिश करी गई, लेकिन if you are not satisfied, तो आपको रिड्रेसल कहाँ से मिलेगा फर्दर? तो अगेन आपको high court, respective high court में जाना पड़ेगा। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट के अंदर अपील आप करेंगे। आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पर सी। चलते हैं आज के next question, question number seven के ऊपर, which is concerning. हमें पता है माइग्रेटरी स्पीसीज के ऊपर जो थर्टीन सी ओ पी हो रही है, जिसमें मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि हम दो ऐसे स्पीसीज हैं जिसको इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं इसके अंदर, जिसके बारे में फिलहाल डिस्कस करेंगे बाद में। लेकिन यहाँ पे आपको बताना है कि इस तीन में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला सी ओ पी के बारे में है, जो हम कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज कर रहे हैं, that this convention is also known as Bonn convention. तो इस कन्वेंशन को बॉन कन्वेंशन भी कहा जाता है। हो सकता है Great Indian bustard is the mascot for this year. तो इस साल जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसका जो मैस्कोट है वो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, हो सकता है। The theme for this year is migratory species connect to the planet and we welcome them home. तो इस साल का जो थीम है वो आपको दिया गया है। यहाँ पे आपको वीडियो को पॉज करना है, सोचना है इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, लास्ट वीडियो में मैंने आपको प्लेस बताया था कि ये कॉन्फ्रेंस होने कहाँ वाली है, तो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि गांधीनगर के अंदर सी ओ पी थर्टीन होगी और जिसके अंदर हमने दो एनिमल्स को, दो स्पीसीज को रादर इंक्लूड करने की बात करी थी। वो दो स्पीसीज कौन से हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इससे पता चलेगा कि लास्ट वीडियो में जो आपने पढ़ा वो आप रिटेन कर पाए या सिर्फ उसको पढ़ के भूल गए, तो मुझे बताइएगा। कन्वेंशन की बात करते हैं तो यस, जो आपकी कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज की जो कन्वेंशन होती है इसको बॉन कन्वेंशन भी कहते हैं। काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पता होना चाहिए आपको। तो फर्स्ट स्टेटमेंट is correct. इस साल की बात करें तो मैस्कोट जो है वो है इस साल का जीबी, जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहते हैं। तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट है। और तीसरी स्टेटमेंट की बात करें तो हमारा जो थीम है वो भी सही है, migratory species connect to the planet and we welcome them home. अगर माइग्रेटरी स्पीसीज की बात करें तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि कौन कौन से माइग्रेटरी स्पीसीज इंडिया से रिलेट करते हैं। काफी न्यूज में आते हैं, काफी इवन यू पी एस सी में भी पूछे जाते हैं। अगर आपको वेरियस इंस्टीट्यूट्स के या फिर न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं तो ये स्पीसीज का नाम आपने बहुत बहुत सुना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं एक आपको बता देता हूँ, बाकी आप मुझे बताएंगे। जैसे Amur falcon, this is one of the migratory species जो कि इंडिया से रिलेट करता है। बाकी स्पीसीज कौन से हैं नाम आपको पता होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिलहाल हमारा जो आंसर है यहाँ पर वो होगा ए, क्योंकि तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। एक बार जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है देख लीजिए, सी ओ पी थर्टीन से एसोसिएट करता है। आज के एट्थ क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि दारा शिकोह के ऊपर है। इसके ऊपर आर्टिकल दिया गया था।
और दारा शिकोह because history का क्वेश्चन है, मैंने आपको लास्ट में भी बताया था कि हिस्ट्री के जो क्वेश्चन होते हैं वो आउट ऑफ the blue नहीं पूछे जाते हैं, या फिर पॉलिटी के, ज्योग्राफी के क्वेश्चन जो होते हैं वो आउट ऑफ the blue नहीं पूछे जाते, वो कहीं ना कहीं न्यूज़पेपर में अपीयर करते हैं और उसी से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं वो बनाए जाते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा गया वो है कि दारा शिकोह के बारे में तीन स्टेटमेंट दी और आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला, he was the eldest son of Shahjahan, वो शाहजहां के जो सबसे बड़े थे वो बेटे थे। He translated Bhagavad Gita into Persian language, Bhagavad Gita को पर्शियन लैंग्वेज में उन्होंने कन्वर्ट किया था। He is considered as a liberal Muslim, उनको एक लिबरल मुस्लिम की तरीके से भी जाना जाता है, ये भी हो सकता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं। देखिए, Dara Shikoh is a very important personality अगर हम हिस्ट्री पर्सपेक्टिव से देखें, और हमें अभी तक ये नहीं पता है कि उनकी जो टूम्ब है वो कहाँ पे, मतलब उनको बरी कहाँ किया गया है, ये हमें नहीं पता है। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने रिसेंटली एक पैनल बनाया है आठ लोगों का, जिसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लोग हो, लोग होंगे, और उसमें ये कहा गया कि आप इनको कहाँ पे बरी किया गया था वो बताइए। यूजुअली ऐसा माना जाता है कि हुमायूं टूम के अंदर कहीं ना कहीं इनको बरी किया गया है, और यहाँ पे आपको ये ढूंढना है कि इनको बरी सच में कहाँ किया गया था, ताकि हम फर्दर हिस्टोरिकल एक्सप्लोरेशन कर सकें। तो तीन स्टेटमेंट यहाँ पे दी गई थी दारा शिकोह के बारे में। पहली कि वो एल्डेस्ट सन ऑफ शाहजहां थे, तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, yes he was the eldest son of Shahjahan. उन्होंने भगवत गीता को पर्शियन लैंग्वेज में कन्वर्ट किया, ट्रांसलेट किया, ये भी सही है। इसके अलावा उन्होंने बावन दूसरे उपनिषद थे जिसको अगेन पर्शियन लैंग्वेज में कन्वर्ट किया। वो चाहते थे कि हिंदुइज्म जो है और जो इस्लाम है उसके अंदर कहीं ना कहीं कॉमनैलिटीज ढूंढी जाए। काफी लिबरल मुस्लिम थे वो, और इसी वजह से ही प्रॉबेबली उनकी जो उनके एक भाई थे औरंगजेब, उससे नहीं बनती थी, और फर्दर जो औरंगजेब थे उन्होंने दारा शिकोह को आ, मार दिया था in the war of succession. तो यहाँ पे लिबरल मुस्लिम याद रखिएगा, भगवत गीता को ट्रांसलेट किया ये याद रखिएगा, और बावन दूसरे उपनिषद को ट्रांसलेट किया ये याद रखिएगा। कहीं ना कहीं हिंदुइज्म और इस्लाम को वो जोड़ना चाहते थे, जो काफी सारे लोगों को पसंद नहीं आता था। बट यस, अगर हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो वेरी इंपॉर्टेंट फिगर, और इसी वजह से अभी एक पैनल उनके ऊपर बनाया गया है। तो यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट हमारी करेक्ट हो जाती है। हमारा जो आंसर होगा that will be C, because all the statements are correct. चलते हैं next question, question number nine के ऊपर, जो कि एफ ए टी एफ के ऊपर है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। आपको पता है time to time F A T F जो न्यूज में आता है, इसने काफी सारी कंट्रीज को ग्रे लिस्ट में डाला है, ब्लैक लिस्ट में डाला है, इवन पाकिस्तान को भी ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है। तो यहाँ पे अभी रिसेंटली हुआ क्या था, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने क्वेश्चन पूछा था और पाकिस्तान की अथॉरिटीज ने जवाब दिया कि जो जैश ए मोहम्मद के हेड है मसूद अजहर, उसको और उसकी जो फैमिली है वो मिसिंग है पाकिस्तान से। ये चीज़ एफ ए टी एफ को बताई गई, क्योंकि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का यहाँ पे पर्पस ही ये होता है कि किसी भी तरीके से जो टेरर फंडिंग होती है उसको रोका जा सके, और ये जो दो नाम है, चाहे जैश ए मोहम्मद हो, मसूद अजहर का नाम हो, ये कहीं ना कहीं टेरर फंडिंग से रिलेट करते हैं पाकिस्तान के साथ। तो यहाँ पे एफ ए टी एफ जो एज एन ऑर्गेनाइजेशन है काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है हमारे लिए, और इसी वजह से दो स्टेटमेंट बनाई गई और आपको करेक्ट बताना है यहाँ पे। पहली कहती है it was created by G seven summit in nineteen eighty nine, तो इसको जी सेवन जो नाइनटीन एटी नाइन में समिट हुई थी तब बनाया गया था, और इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो न्यूयॉर्क में लोकेट करता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए, मैंने आपको बता ही दिया कि टेरर कॉम्बैटिंग जो होती है या फिर मनी लॉन्ड्रिंग जो होती है, इस तरीके की चीज़ों से फाइट करता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। और यहाँ पे इसको पेरिस के अंदर नाइनटीन एटी नाइन में जो जी समिट हुई थी वहाँ बनाया गया था। तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, लेकिन अगेन इसका सेक्रेटेरिएट जो है वो न्यूयॉर्क के अंदर नहीं है, इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो पेरिस के अंदर लोकेटेड है। आंसर हमारा हो जाएगा A, only first statement is correct. आज के लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन कवर करता है नेशनल हाईवे सिक्सटी सिक्स के बारे में। नेशनल हाईवे सिक्सटी सिक्स काफी न्यूज में था because national highway sixty six बनने की वजह से एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट जो है उसने काफी सारी चीजों को मिस किया है। ऐसा न्यूज़पेपर में मेंशन किया गया था कि एनवायरमेंट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, लोगों की लाइवलीहुड पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, उसको अच्छे तरीके से असेस नहीं किया गया है एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट में, जहां पे हम नेशनल हाईवे सिक्सटी सिक्स के कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, राइट। अब तीन स्टेटमेंट आपको दी गई है और आपको बतानी है इसके अंदर से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। पहली स्टेटमेंट कहती है कि हाईवे जो है वो रन करता है north to south east coast पे। तो जो हमारी ईस्ट कोस्ट है, ये अगर इंडिया है तो यहाँ पे जो ईस्ट कोस्ट है यहाँ पे ये हाईवे रन करता है नॉर्थ टू साउथ, हो सकता है। It covers the state of Odisha, Andhra Pradesh, Kerala and Tamil Nadu. तो ये जो स्टेट्स हैं उड़ीसा हो, केरला हो, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, वो इसमें कवर किए गए हैं। The highway connects Panvel to Cape Comorin. तो हाईवे कनेक्ट करता है पनवेल से केप कोमोरिन तक, हो सकता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, आपको पहले ही बता चुका हूं कि जो लोग हैं काफ़ी इंपैक्ट हो रहे हैं, लोगों का लाइवलीहुड, जो कोस्टल एरिया में रहने वाले लोगों का जो लाइवलीहुड है, because ये जो है ये रन करता है वेस्टर्न कोस्ट पे और पनवेल इन मुंबई, महाराष्ट्र रादर, और केप कोमोरिन तक इसका एक्सपेंशन है। और जो स्टेट्स कवर करे जाएंगे, क्योंकि वेस्टर्न कोस्ट पे है, इसमें जो स्टेट्स कवर किए जा रहे हैं वो है महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु। और यही कोस्ट पे रहने वाले जो लोग हैं उनका लाइवलीहुड कहीं ना कहीं इंपैक्ट हो रहा है, साथ में जो बायोडाइवर्सिटी है, एनवायरनमेंट है, वो भी कहीं ना कहीं डेवस्टेट हो सकता है। तो यहाँ पे पहली जो स्टेटमेंट है वो गलत हो जाती है, because north to south तो है लेकिन ईस्टर्न कोस्ट पे नहीं है, वेस्टर्न कोस्ट पे है। और बात करिए स्टेट्स, मैंने आपको बता दिया क्योंकि वेस्टर्न कोस्ट पे है तो ईस्टर्न कोस्ट के स्टेट्स तो कवर हो ही नहीं सकते हैं। स्टेट कौन से कवर होंगे? स्टेट कवर होंगे वेस्टर्न कोस्ट के। फिर बात आती है कि क्या ये पनवेल से केप कोमोरिन तक है, तो तीसरी स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा डी। ठीक है, न्यूज़ में क्यों था वो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि एनवायरनमेंट पे काफ़ी इंपैक्ट पड़ने वाला है और लोगों की लाइवलीहुड पे भी काफ़ी इंपैक्ट पड़ने वाला है नेशनल हाईवे सिक्सटी सिक्स का। चलिए, तो एक बार रिकैप कर लेते हैं टू मिनट्स में, इसको मिस मत करिएगा because it's very important part of the preparation. Revision जितनी ज़्यादा हो सकती है वो चाहे यहाँ पे करें या आपने नोट्स बनाए उसको करें, वो ज़रूर करिएगा। तो सबसे पहले हमने किया था ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के बारे में, जो कि फर्स्ट टाइम जम्मू एंड कश्मीर में होगी, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने की कोशिश करी जाएगी। इसके बाद हमने देखा था कि कौन से ईयर्स होते हैं कैलेंडर ईयर, आपको सभी को पता है। फिस्कल ईयर जो है गवर्नमेंट फॉलो करती है वो अप्रैल से मार्च होता है, और अब फाइनेंशियल ईयर जो है जो कि आर बी आई फॉलो करती है उसको भी फिस्कल ईयर के साथ मर्ज कर दिया जाएगा। फिर कैट के बारे में देखा था, तीन सौ तेईस ए आर्टिकल है, इसके अंदर सेवनटीन बेंचेज होते हैं और यहाँ पर it's not a purely judicial body, it has administrative members as well as judicial members who are specialized in their respective fields. फिर हमने डिस्कस किया था इलेक्ट्रिक बस सर्विस के बारे में जो कि मुंबई से पुणे चलती है। Then हम आए थे नियोनेटल डेथ के बारे में जो कि अट्ठाईस डेज तक कंसिडर करी जाती है और ये मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है।
फिर हमने डिस्कस किया था कैट के बारे में ही, और कैट के अंदर हमने देखा था कि जो इसके अगेंस्ट में अपील होती है वो हाई कोर्ट में जाती है, और इवन जो चेयरमैन होते हैं वो भी हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड जजेस होते हैं और उसी के रैंक के होते हैं। प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस को फॉलो किया जाता है। Then we discuss about Bonn convention जो कि भुवनेश्वर सॉरी गांधीनगर में हो रही है, और यहाँ पे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है वो इसके मैस्कोट होंगे। और यहाँ पे थीम के बारे में भी बताया गया था। C O P thirteen twenty twenty Dara Shikoh के बारे में डिस्कस किया था जो कि एल्डेस्ट सन थे, भगवत गीता को ट्रांसलेट किया था और लिबरल मुस्लिम के तरीके से उनको जाना जाता है। F A T F Paris में बनाया गया था G seven summit nineteen eighty nine के अंदर। हाईवे नेशनल सिक्सटी सिक्स के बारे में डिस्कस किया था जो कि वेस्टर्न कोस्ट पे चलेगा और इसके अंदर आंध्र प्रदेश को नहीं, यहाँ पे महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु को इंक्लूड किया जाएगा। यहाँ पे हमारी रिविजन जो है वो कंप्लीट होती है। Let's go for the marks. तो अगर अपर टू ब्रैकेट्स में आपके स्कोर हैं, congratulation, your score is pretty good. अगर आप रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे स्कोर कर रहे हैं then of course prelims होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। नीचे के ब्रैकेट्स में अगर स्कोर है even then it is all right, you can go to this website या फिर इसके ऐप को डाउनलोड करके मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस कर सकते हैं एमसीक्यूज को, ताकि जो भी गलतियाँ यहाँ हो रही हैं वो यूपीएससी एग्जाम में ना हो। Because हमारा पर्पज़ यही है, जितनी गलतियाँ करनी है आप इन वीडियोज़ के अंदर कर सकते हैं, इन एमसीक्यूज के अंदर कर सकते हैं, ताकि अगर उसमें से कोई भी एमसीक्यू, कोई भी स्टेटमेंट यूपीएससी में अपीयर होती है तो वहां पे क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अगर इन एमसीक्यूज की प्रैक्टिस से अगर बीस से पच्चीस क्वेश्चन भी आपके करेक्ट हो जाते हैं किसके अंदर, यूपीएससी एग्जाम में, तो आपका जो मार्क्स है वो काफ़ी डिफरेंस आ जाएगा उसके अंदर और जो पास होने की प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो जितनी भी मिस्टेक्स करनी है यहाँ पे करिए, बट एनालाइज जरूर करिए उन मिस्टेक्स को, ताकि जो फर्दर एग्जाम आपका फाइनल एग्जाम यूपीएससी का होगा उसके अंदर किसी भी तरीके की गलती ना हो और आपकी जो एरर है वो कम हो जाए। अपकमिंग टॉपिक्स में ऑफकोर्स हम the Hindu, Indian express और पीआईबी को कवर करेंगे। किसी भी तरीके का डाउट है तो डेफिनेटली आप टेलीग्राम कर सकते हैं मुझे और वहाँ पे अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम, फेसबुक का लिंक भी नीचे दिया है, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। You can subscribe this channel, bell icon को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहे N C E R T M C Qs, Laxmikant M C Qs के। Thanks for watching, have a nice day.